नमस्कार दोस्तों, हमारी यूटूब चैनल क्रेजी इंडिया पर आपका हार्दिक स्वागत है आज मैं आपके लिए एक महत्तपुन टोपिक लेकर आया हूँ आपको स्वस्थ बनाने के विशे में, आपको बहुत सारी बीमारियों से बचाने के विशे में यह एक पत्ता, आपको पूरी जिन्दगी बिमार नहीं होने देगा अगर स्वस्थ रहना चाहते हूँ, तो आप यह विडियो जरूर देखे दोस्तों, सबसे पहले मैं आपको बताना चाहूँगा कि अगर आपने हमारी यूटूब चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज सब्सक्राइब कर लीजे, सब्सक्राइबर बटन के साथ जो बेल आइकोन है, आप उसके उपर क्लिक करना ना पूले क्योंकि इससे आपको हमारी सबी आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आती रहेगी जिसे देखकर आप अपने लिए फाइदा उठा सकती है तो आएए दोस्तों, अब बात करते हैं अपने टोपिकी अगर दमा, अस्थमा या स्वासरो किसी को हो जाए तो ये उसकी मोत के साथ ही जाता है, ऐसा कहा जाता है और फिर दमा का परकौप सर्दियों में अक्सर और भी बढ़ जाता है मगर दोस्तों, आज हम आपके लिए एक ऐसे उपाई को लेकर आए हैं जिसके परियोग से ना सिर्फ दमा, बलकि आपके सरीर की हर बीमारी का जड़ से सवाया हो जाएगा और आप कभी बीमार नहीं पढ़ेंगे अगर आप स्वस्त हैं, तो आपके इम्मूटी पावर इतनी बूश्ट हो जाएगी कि आपके आस पास भी कोई बीमारी नहीं फटक पाएगी एक ऐसा प्रयोग जो हमारे बहुत से भायों दुवारा अनुफूद है और अनेक लोगों का दमा इससे बिलकुल सही हुआ है और अनेक वयद लोग भी इसका प्रयोग करते हैं दोस्तों, इस औस्दि का नाम है दमबेल तो आईए दोस्तों जानते हैं दंबेल के सेवन का तरीका दंबेल का एक पत्तल इसको गोली की तरहें बनाकर इसमें एक काली मिर्च डालिए और पान की तरहें चबा चबा कर सुबह खाली पेट खालीजिए उपर से थोड़ा गरम पानी पीलीजिए कुछ देर में उल्टी हो सकती है जो के एक अच्छा संकेत है उल्टी होगी और आपके सरीर में जमा हुआ कफ बाहर निकल जाएगा ये एक सवभाविक प्रक्रिया है इससे गबराई नहीं जब कफ निकल जाएगा तो उल्टी अपने आप बंद हो जाएगी इस परकार तीन दिन सुबह खाली पेट इसका सेवन करने से दमा जैसे भ्यंकर और कठिन रोग से पीडित रोगी को पून आराम मिल जाता है अगर तीन दिन में इसका पून लाब आपको ना मिले तो इस परियोग को एक सब तहा तक किया जा सकता है इसके साथ दोस्तों अगर आप 80 साल तक बिलकुल सुष्थ बने रहना चाहते हैं कि आपको कोई बीमारी भी ना लगे आपके आसपास भी कोई बीमारी ना फटकी तो दोस्तों आप हर रोज सुबह इस पेड़ का एक पत्ता हर रोज सुबह खाईए चबा चबा कर खाईए और उपर से गरम पनी पीजे तो आपके आसपास भी कोई बीमारी नहीं फटकीगी आप हमेशा सुष्थ बना रहेंगे और ये बहुत ही अजमाया हुआ नुस्का है दोस्तों आप इसको परियोग कीजे और इसके रिजल्ट आप हमसे जरूर सेर कीजे दोस्तों अगर आप एक पत्ते का सेवन हर रोज करते हैं तो आपको जीवन में कभी भी किसी बीमारी का सामना नहीं करना पड़ेगा आपके बुखार तक भी आपको नहीं होगा इतना कारकर है ये नुस्का दोस्तों इस नुस्के में अवस्सक फरहेज भी है इसके बाद रोगी को एक महिने तक घी तेल वे सभी परकार की खटी वे ठंडी चीजों से फरहेज करना है खासकर दमे के लिए और अगर आप हर रोज खाते हैं तो इन चीजों से जितना दूर रहेंगे उतना ही अच्छा है और दमे में तो इनको आपको 100% फरहेज करना ही है अगर आप वायदा चाहते हैं तो दोस्तों यह थी हमारी वीडियो अगर आपको हमारी वीडियो अच्छे लगे या इसे आपको कोई जानकारी पराप्त हो तो प्लीज आप हमारी वीडियो को लाइक वे शेयर करना ना पूले इसके साथ साथ आप हमारी यूटूब चैनल को सब्सक्राइब करना ना पूले क्योंकि इस चैनल पर आपके लिए हम जबरदास टिप्स लेकर आते हैं जिससे कि आप अपने जीवन को सुख में बना सकते हैं और सुख में जीवन जी सकते हैं धन्यवाद दोस्तों